राशिपल के नुसार आज यानी रविवार का दिन बहुत महत्पून है आईए जानते हैं ग्रहों के चाल के मुताबिक आपके किसमत के सितारी क्या कहते हैं आईए जानते हैं मेश्ट लेकर मीन राशिवालों का राशिपल वेश राशी वालों की बात करें तो आज कर दिन आपके लिए खुश नुमा रहने वाला है आप अपने परिवार में बड़े बुजुगों की सेहत पर पूरा ध्यान देंगे और आपके विरोधी शांत रहेंगे आपको अपने पेंटिंग कामों पर पूरा ध्यान देना होगा परिवार में बड़े सदर से भी आपको कोई सला देंगे तो आप उस पर ध्यान अवश्य देंगे आप कारे शेत में कोई गलती कर पैटिंगे आपको किसी मामले को संयम रखकर निप्टाने के आवश्य चकता है कानूनी मामले में आपको कुछ समस्या आएंगी जिन से निकलने के लिए आपको मैनत अधिक करनी होगी पृषब राशी वालों की बात करे तो आज का दिन आप के लिए योजना बनाकर कामों को करने के लिए रहेगा आपको वाहनों का फ्रयोक साबधान रहकर करना होगा क्योंकि वाहन की खराबी के कारण आपको उच्छा खासा धन खर्च करना पर सकता है यदि कुछ हुल जहने चल रही थी तो वो दूर होती दिख रही है आपके मान सम्मान में आज प्रत्धी होगी मित्वल राशी वालों की बात करे तो आज का दिन आपके लिए साफदान रहने के लिए रहेगा आर्थिक दिख्टिक ओर से आपको अच्छा लाब मिलने की संभावना है यदि आपका कुछ धन अटका हुआ था तो उसमें आपको अच्छा लाब मिल सकता है आपको अपने किसी पुराने मित्व से लंबे समय बाद मिलने का मौका मिलेगा आपको कोई नया काम मिलने से आपकी खुशी का टिकाना नहीं रहेगा नौकरी को लेकर आपको कुछ समस्याय आएंगी जिस कारण आप किसी दूसरी नौकरी की तलाश कर सकते हैं आपके परिवार में किसी सदस्य की और से कोई निराशय जनक सुचना सुने को मिल सकती है करक राश्य वालों की बात करे तो आज करे नाप के लिए उन्नेती की रहा पर आवे बढ़ने के लिए रहेगा आपको सामाजिक संपर्कों से लाब मिलेगा विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस बनाये रखना होगा आप अपनी परिवार के सदस्यों के साथ कहीं गूमने पिरने जाने की फ्लानिंग कर सकते हैं सारे शेत्र में आपको कोई बड़ा ओर्डर मिलने की संभाब ना है आप अपने घर की साथ सफाई पर पूरा ध्यान रखेंगे संतान की किसी इच्छा को पूरा कर सकते हैं सिंग राशी वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए खर्चों को बढ़ाने वाला रहेगा आपकी सुख सुविदाओं में व्रद्धी होगी लेकिन नित्रों का सहयोग और सानेते आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा सामाजिक शेत्रों में काररत लोगों को सचेत रहने की आवश्यक्ता है सामाजिक शेक्रों में कार्यद लोगों के प्रभाव और प्रताप में प्रत्थी होगी आप किसी से रुपे पैसे का लेंदेन बहुत ही रेख भाल कर करें आप कमा निधर उधर के कामों में लगने से आप थोड़ा परिशान रहींगे कन्या राशी वालों की बात करें तो आज करें आप के लिए उन्नती दिलाने वाला रहीगा आप अपने चतुर बुद्धी से लोगों को आसानी से मार देने में पाम्याब रहीगे आपको अपने जीवन साथी के साथ मिलकर कुछ कामों को करने की कोशिश करनी होगी लेकिन परिबार में सदर्चे को अपना मनमाना व्यवार कुछ पसंद नहीं आएगा आप अपने पिताजी की सिहत के प्रती से चीफ रहें तुला राशी वालों की बात करें तो आज कर दिन आपके प्रभाव और प्रताप में ज़िद्धी लेकर आने वाला है ससुराल पक्ष से आपको मान समान मिलता दुखता है पिध्यार्टी किसी नए कोर्ष में दाफिला ले सकते हैं यदि आपके कुछ पुरानी काम अटके हुए थे तो उन्हें आप पूरा करने की कोशिश करेंगे आप अपने जीवन साथी को लेकर शॉपिंग पर जा सकते हैं जिसमें आपको खर्च बहुत ही सोच विचार करना होगा परिबार के सदस्यों के साथ आप कहीं पिख्री कादी पर जाने की उज़ना बना सकते हैं आप दूमने पिरने जा सकते हैं आप अपने खान पान पर पूरा ध्यान दे प्रिश्चिक राशी वालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए तनाब रस्त रहने वाला है आपको महिला मित्रों से साफधान रहने की आबश्यक्ता है प्रेम जीवन में आप अपने सदस्यों के साथ आनन में पल रतीत करेंगे चोटे बच्चे आपसे किसी चीज की परमाईश कर सकते हैं आपको कोई पुराना मित्र लंबे समय बाद अपसे मिलने आ सकता है आपको अपने आसपास रहे लोगों से कोई भी ज़रूरी चानकारी शेयर करने से बचना होगा धनू राशिवालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए मिला जोला रहने वाला है आपको किसी लंबी दूरी की आत्रा पर जाना बहतर रहेगा बिजनस में यदि कोई काम लंबे समय सेट का हुआ था तो वो पूरा हो सकता है संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुश खबरी सुनने को मिल सकती है आपको अपने किसी पुराने मित्र से लंबे समय बात दूर कर खुशी होगी मगर राशिवालों की बात करें तो आज का दिन आपके लिए खर्चो भरा रहने वाला है आपको कामों को करने में कुछ समस्या आईए और आपके मनमानी विधार के कारण आपको कोई लुक्सान भी को सकता है आप अपने बिजनस में कोई कदम जल्दवाजी में ना उठाएं सोच समझ कर काम करना आपके लिए बहतर रहेगा आपको अपने कामों को लेकर यदि कुछ समस्या आ रही थी तो वो भी दूर हो सकती है वरिवार के सदस्य को कोई पेट सम्बल्द समस्या होने की संभाबना है कुम राशिवालों की बात करें तो आज का दिन आपके ले आनंज में रहने वाला है आपको लाव के अपसरू को हाथ से चाने नहीं देना है आप किसी अजनवी की बातों में न आए और अपने पिताजी से मन की बात को कहना होगा आपको किसी पुराने मित्द से लंबर समय बाद मनकर खुशी होगी धर्म कर्म के कारे पर आपका पूरा द्यान रहेगा मीन राशी वालों की बात करें तो आज आज आपको बहनों का प्योग साब धान दादर करना होगा नहीं तो कोई दुर्गटना होने की समभाबना है माता-पिता का आपको पूरा लाब मिलेगा और आप उनसे अदि कोई मदद मांगेंगी तो वो भी आपको आजानी से मेलजाएगी आपकी सेहत में कोई समस्या हो सकती है आपको अपने संतान के भविश्य को लेकर कोई प्लानन करनी होगी आपको अपने पुरानी किये गए निवेशों से अच्छा लाप मिलने की संभावना है आप अपने खर्चों पर पूरा ध्यान दे ऐसे ही अपना रोज का राशिपल जानने के लिए देखते रहें समय रिच्टर वीडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना विल्कुल ना भूलें